Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाली है, क्योंकि आज के वीडियो में फाइनली मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने vivo V25 5G के फ़ोन में ऑटोमेटिक call recording kaise करेंगे। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ और call recording जो कर लेंगे वो फाइल कहाँ पे जाती है ये सब मैं आपको बताऊँगा। आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। जिससे मैं, मैं यहाँ पे पहले 198 पर कॉल करता हूँ तो यहाँ आप देख सकते हैं कॉल रिसीव हो जाएगी, फिर भी ऑटोमेटिक call recording यहाँ पे ऑन नहीं होती। यहाँ पे देख सकते हैं। चलिए मैं कट कर देता हूँ, पहले यहाँ पे setting कर लेते हैं। यहाँ पे फ़ोन डायलर आप लोग भी ओपन करेंगे और राइट साइड ऊपर की तरफ थ्री डॉट पर क्लिक करके setting पर आप लोग क्लिक करेंगे। call setting है, call setting पे हम लोग क्लिक करेंगे। यहाँ पे रिकॉर्ड setting का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर हम लोग क्लिक करेंगे। अब इसके बाद यहाँ पे देख पाएंगे रिकॉर्ड ऑल कॉल ऑटोमेटिकली है, तो जब रिकॉर्ड ऑल कॉल ऑटोमेटिकली पर क्लिक कर देंगे तो कोई भी कॉल आएगी या कोई भी कॉल जाएगी ऑटोमेटिक रिकॉर्ड हो जाएगी, चाहे नंबर सेव हो चाहे नंबर सेव ना हो, सारा जो है ऑटोमेटिक रिकॉर्ड हो जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं 198 पर कॉल करता हूँ तो जैसे ही कॉल रिसीव होगी तुरंत ऑटोमेटिक call recording ऑटोमेटिक यहाँ पे स्टार्ट हो जाती है। आप देख सकते हैं आप लोग। तो चलिए आपको आगे और जो भी setting है सारी मैं आपको बता दे रहा हूँ। थ्री डॉट पर फिर से क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद call setting पे फिर से क्लिक करेंगे और यहाँ पे रिकॉर्ड setting पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे है रिकॉर्ड कस्टम कॉल्स ऑटोमेटिकली, तो इस पर दोस्तों जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इसके जस्ट नीचे आपको कस्टम का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस प्लस के बटन पे आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जिस नंबर को आप लोग ऐड कर देंगे सिर्फ उसी नंबर की कॉल रिकॉर्ड होगी, बाकी किसी भी नंबर की कॉल रिकॉर्ड नहीं होगी। जिस नंबर को आप यहाँ पे ऐड किए रहेंगे सिर्फ उसी नंबर की कॉल रिकॉर्ड होगी। अब चलिए आगे बता दे रहा हूँ जो कॉल रिकॉर्ड होती है वो फाइल कहाँ पे जाती है। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं, बैक आ जाते हैं और फाइनली आपको चलिए दिखा दे रहे हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे, अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। आपको अपने फ़ोन में गूगल फाइल ओपन करना, जो कि हर एक वीवो के फ़ोन में फाइल होता है। यहाँ आप देख सकते हैं यही वाली गूगल फाइल होती है। इसको जब ओपन करेंगे तो यहाँ पे ऑडियो का ऑप्शन एक मिलेगा, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे तो जितनी भी ऑडियो रहेगी आपके फ़ोन में सारी ऑडियो आपको देखने को मिलेगी और लेटेस्ट जो भी रहेगी ऊपर दिखाई देगी। और यहाँ पे राइट साइड स्लाइड करके आप फाइल देख सकते हैं, जो भी फोल्डर है, जैसे कॉल नाम से फोल्डर है हमारे फ़ोन में, जो कॉल रिकॉर्ड होती है वो कॉल नाम से फोल्डर में जाती है। तो यहाँ पे क्लिक करते हैं, इसको प्ले कर सकते हैं यहाँ से और इसको डिलीट भी यहीं से कर सकते हैं, शेयर वगैरह सब कुछ आप लोग कर सकते हैं। वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।